जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल Anokha Andazz में। तो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर थर्ड, जो क्या है, Our Changing Earth. तो इस चैप्टर को हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले देखो, चैप्टर के टॉपिक से ही समझ में आ रहा है कि Our Changing Earth यानी अर्थ में जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं, हम लोग उसको यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले समझते हैं, देखो जो हमारा अर्थ है, इससे पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था कि अर्थ में यहाँ पर एक कोर है, फिर उसके बाहर मेंटल है और सबसे ऊपर वाला जो लेयर होता है वो क्रस्ट का है। तो जो क्रस्ट है ये मेंटल पे तैर रहा है, यानी मेंटल जो है ना यहाँ पर तैर रहा है। मेंटल एक लिक्विड फॉर्म में है जहाँ से मैग्मा हम लोग देखें कि इरप्ट हो रहा है। तो इसी मेंटल पे जो हमारा कोर है, इसके जो प्लेट्स हैं अर्थ की क्रस्ट की, वो मूव कर रही हैं। तो पहले समझते हैं कि ये प्लेट होता क्या है, क्या बोल रहा है प्लेट के बारे में। तो चलो देखते हैं। पहले जो प्लेट क्रस्ट पे दिया गया है उसे हम लोग लिथोस्फेरिक प्लेट बोलते हैं, क्योंकि हम लोग लिथोस्फेयर पे रह रहे हैं और लिथोस्फेयर की प्लेट्स है तो यानी लिथोस्फेरिक प्लेट हुआ। तो देखो, the lithosphere is broken into number of plates known as lithospheric plates. जो लिथोस्फेयर है यानी जो हमारा अर्थ क्रस्ट है वो बहुत सारा पार्ट्स में टूटा हुआ है अलग अलग, तो हर एक पार्ट को हम लोग एक प्लेट बोल रहे हैं और वही जो प्लेट रहता है उसी को लिथोस्फेरिक प्लेट बोला जाता है। जो प्लेट्स रहता है वो मूव कर रहा है। अभी मैंने बताया ना कि वो मेंटल के ऊपर तैर रहा है, तो किसी भी आप लिक्विड के ऊपर कुछ रखोगे, जैसे नाव ही पानी में डालते हो तो वो वहाँ पर मूव करने लगता है ना, तो उसी तरह से जो प्लेट्स है ये भी मूव कर रहा है और इसी के मूवमेंट्स के कारण अर्थ में जो है वो चेंजेस हम लोग को या मूवमेंट जो है वो देखने को मिलता है हम लोगों को। इस लिथोस्फेरिक प्लेट को पहले अच्छे से समझते हैं क्या है ये, उसके बाद आगे चलते हैं।
अब हम लोग यहाँ पर समझते हैं लिथोस्फेरिक प्लेट का मतलब को अच्छे से कि लिथोस्फेरिक प्लेट जो होता है ये होता क्या है। तो सबसे पहले देखेंगे, the earth crust consist of several large and some small rigid irregularly shaped plates और slabs which carry continents and ocean floors. देखो जो लिथोस्फेरिक प्लेट्स क्या होता है, तो जो हमारा अर्थ क्रस्ट है, ये हमारा अर्थ है ना, तो ये जो अर्थ क्रस्ट है यहाँ पर बहुत सारे कुछ मान लो छोटे और कुछ बहुत बड़े-बड़े प्लेट्स देखने को मिलते हैं, जिसका शेप या साइज़ जो रहता है वो फिक्स नहीं रहता है, वो किसी भी शेप में हो सकते हैं। कुछ प्लेट्स ऐसे हैं तो कुछ प्लेट परफेक्ट साइज़ में है, तो कुछ और चेंज में है, तो ऐसे ऐसे करके अलग-अलग प्लेट्स देखने को मिलते हैं। कुछ प्लेट्स बड़े हैं, कुछ प्लेट्स छोटे हैं। ये जो प्लेट रहता है इस पर कॉन्टिनेंट और जो ओशियन फ्लोर है ये रहता है, इसीलिए इस प्लेट्स को लिथोस्फेरिक प्लेट बोलते हैं, क्योंकि हमारा लिथोस्फीयर जो है उसी पे हम लोगों को कॉन्टिनेंट्स और जो ओशियन रहता है वो देखने को मिल रहा है, तो इसी के चलते यही जो प्लेट है इसे लिथोस्फेरिक प्लेट्स बोलते हैं।
Two main forces work on earth and cause changes. Earth पे बेसिकली दो तरह के फोर्सेस जो है वो काम करते हैं, एक एंडोजेनिक फोर्स होता है और एक एक्सोजेनिक फोर्स होता है।
तो ये दो ही मेन फोर्सेस है जो अर्थ पे काम कर रहा है। तो समझते हैं एंडोजेनिक फोर्सेस क्या होता है और एक्सोजेनिक फोर्सेस क्या होता है। तो endogenic forces are the forces which act in the interior of the earth. Endogenic forces कुछ ऐसी फोर्सेस होती है जो कि अर्थ के इंटीरियर में काम करती है। मतलब अर्थ हमारा है, उसके अंदर में जो भी फोर्सेस काम कर रहा है उसे हम लोग एंडोजेनिक फोर्सेस बोलते हैं। And exogenic forces are the forces that work on the surface of the earth. और एक्सोजेनिक फोर्सेस कुछ ऐसे फोर्सेस होते हैं जो कि अर्थ के सरफेस पे ही काम कर रहा है।
देखते हैं हम लोग कि अर्थ का जो मूवमेंट है, अभी हम लोगों ने इंडोजेनिक और एक्सोजेनिक फोर्सेस को देखा। इंडोजेनिक फोर्सेस कौन से फोर्सेस होते हैं जो कि अर्थ क्रस्ट के अंदर जनरेट हो रहा है, और एक्सोजेनिक फोर्सेस वैसे फोर्सेस हो गए जो अर्थ क्रस्ट के बाहर जनरेट हो रहा है। तो पहले देखते हैं इंडोजेनिक फोर्सेस में दो तरह के फोर्सेस आते हैं। वैसे ये एग्जाम में आएगा नहीं आएगा, लेकिन आप लोग जनरल नॉलेज के लिए जान लो पहले। सडन फोर्सेस है एंडोजेनिक में और एक डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस है। देखो सडन फोर्सेस क्या होते हैं, तो वैसे फोर्सेस जो अचानक से आ जाते हैं, जैसे अर्थक्वेक हो गया, वोल्केनो हो गया, लैंडस्लाइड हो गया। लैंडस्लाइड का मतलब क्या होता है, मतलब जैसे पहाड़ वहाड़ पे आप लोग देखे हो, जैसे बहुत सारा पत्थर रहता है, मतलब वो नीचे आ जाता है यहाँ पर सरफेस पर, तो उसको हम लोग लैंडस्लाइड बोलते हैं। तो ये सब कुछ कुछ सडन फोर्सेस होते हैं, इंडोजेनिक फोर्सेस के अंदर आते हैं जो। अब समझते हैं डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस क्या होता है। तो जो डायस्ट्रॉफिक फोर्स होता है वो वैसा फोर्स होता है जो किसी मटेरियल के मूवमेंट से जनरेट होता है, जो इंडोजेनिक फोर्स के अंदर आता है। जैसे देखो बिल्डिंग माउंटेन्स, अगर हम लोग माउंटेन्स को बिल्ड कर रहे हैं तो फिर उसके कारण कुछ ना कुछ फोर्स जनरेट होगा। तो जैसे देखो दो प्लेट्स जो आके आपस में टकरा रहा है, ये आके आपस में टकरा है तभी तो यहाँ पर माउंटेन क्रिएट हो रहा है ना, इसको हम लोग फोल्डेड माउंटेन बोलते हैं। तो ये जो टकराया तो ये भी किसी मूवमेंट से ही हुआ ना, तो इसको हम लोग डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस बोलेंगे। अब समझते हैं एक्सोजेनिक फोर्सेस के बारे में। तो एक्सोजेनिक फोर्सेस क्या होता है, तो वैसा फोर्स जो कि बाहर सरफेस पर, मतलब अर्थ सरफेस के ऊपर में जनरेट होता है, जैसे इरोजनल एंड डिपोजिशनल। इरोजन का मतलब क्या हो गया, अगर मान लो कोई रिवर आ रहा है तो वो अपने साथ जितना भी सेडिमेंट्स को लेते हुआ आएगा उसको हम लोग इरोजन बोलेंगे। और डिपोजिशन मतलब एक जगह पर जितने भी सेडिमेंट्स है उसको लाकर जमा कर दिया तो उसको हम लोग डिपोजिशन बोलेंगे। और ये इरोजन और डिपोजिशन जो है ये रिवर से हो सकता है, विंड से हो सकता है, सी वेव से हो सकता है या ग्लेशियर से हो सकता है। तो ऐसे करके जो इवोल्यूशन होता है लैंडफॉर्म्स का वो होता है, चाहे वो सडन फोर्सेस से इवॉल्व हो, चाहे डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस से हो, या इरोजन या डिपोजिशन से हो। तो इस तरह से जो लैंडफॉर्म का इवोल्यूशन है वो होता है।
अब हम लोग देखते समझते हैं वॉल्केनो क्या होता है। तो देखो पहले ये वाला जो दिख रहा है ये वॉल्केनो इसको बोलते हैं, समझ में आ रहा है। तो देखो वॉल्केनो है क्या, तो volcano is a vent और opening in the earth crust through which molten material erupt suddenly. जो वॉल्केनो होता है ये होता क्या है, तो ये एक मतलब खुला हुआ जगह है अर्थ क्रस्ट पे जिसमें से मॉल्टन मटेरियल यानी जितना भी पिघला हुआ पदार्थ है वो इरप्ट होता है अचानक से। मतलब जैसे देखो यहाँ पर ये मॉल्टन मैग्मा है हमारा, इस एरिया में मॉल्टन मैग्मा है ना, ये वाला एरिया दिख रहा है कलर से, ठीक है। तो ये मॉल्टन मैग्मा जब इरप्ट होकर सरफेस पे अचानक से आ रहा है ना, तो किसी को क्या पता कि वोल्केनो कब इरप्ट होने वाला है। तो ये जो मॉल्टन मैग्मा यहाँ पर इस जगह पर है तो वो अचानक से इरप्ट होकर अर्थ सरफेस पे आ जाता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वोल्केनो बोलते हैं। ये कुछ इस तरह से दिखता है, देखो ट्रायंगल शेप का है ना एक। तो देखो यहाँ पर से जो ये इसका इरप्ट हो रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो गैसेस एंड एशेस बोलते हैं। ये जो अलग अलग तरह का धुआँ और राख जो रहता है वो यहाँ से निकलता है। ये जहाँ से इरप्ट हो रहा है इस पार्ट को हम लोग वेंट बोल रहे हैं। अभी मैंने आप लोग को पिछले चैप्टर में ही पढ़ाया था मैग्मा और लावा में डिफरेंस क्या होता है। तो लावा, जो लावा होता है, अगर कोई भी मॉल्टन मटेरियल है वो अगर अंदर है, मतलब वोल्केनो के अंदर है, तो उसे हम लोग मैग्मा बोलते हैं, और जब वो ऊपर सरफेस पे आता है तो उसे हम लोग लावा बोलते हैं।
अर्थक्वेक को समझते हैं, अर्थक्वेक होता क्या है। तो देखो जो अर्थ क्रस्ट है ये अलग अलग तरह के लिथोस्फेरिक प्लेट से मिलकर बना हुआ है। अभी हम लोगों ने जाना कि जो लिथोस्फेरिक प्लेट है इसी पे कॉन्टिनेंट और जो ओशन है वो मतलब है तो तैर रहा है उस पर। तो जो अर्थक्वेक है तो वो भी तो ओशन में आ रहा है या तो फिर लैंड मास पे आ रहा है। तो देखो जो प्लेट्स रहता है लिथोस्फेरिक प्लेट्स, वो जब आपस में टकराता है तो उसमें से एक वाइब्रेशन क्रिएट होता है, और जब वो वाइब्रेशन अर्थ सरफेस पे ट्रैवल करता है तो उसी को हम लोग अर्थक्वेक बोलते हैं। तो यहाँ पर समझते हैं डेफिनेशन से। When the lithospheric plates move, the surface of earth vibrates. The vibration can travel all around the earth. These vibrations are called earthquake. मतलब जो लिथोस्फेरिक प्लेट्स है वो अर्थ सरफेस पर जब वाइब्रेट करता है तो ये वाइब्रेशन जो है अर्थ पे हर जगह पर ट्रैवल करता है, और इसी वाइब्रेशन को हम लोग अर्थक्वेक बोलते हैं। तो नेक्स्ट फोकस बता रहा है कि जो फोकस है वो क्या होता है। तो the place in the crust where the earthquake occurs और द मूवमेंट स्टार्ट्स। देखो ये इमेज उतना अच्छा से क्लियर नहीं आ रहा होगा, तो देखो यहाँ पर जो ये वाला पॉइंट है
जो मैं अभी ब्लैक कलर से दिखा रही हूँ, यानी यहाँ पर ये वाला पॉइंट, इसको हम लोग फोकस बोल रहे हैं। फोकस क्या है? तो वो ऐसा जगह जहाँ पर अर्थक्वेक सबसे पहले स्टार्ट हो रहा है, या फिर जो सिस्मिक एनर्जी है वो सबसे पहले स्टार्ट हो रहा है, मतलब जहाँ से अर्थक्वेक का ओरिजिन बोल सकते हैं कि जहाँ से अर्थक्वेक ओरिजिनेट हो रहा है उस एरिया को हम लोग फोकस बोलते हैं। और एपिसेंटर क्या होता है? तो the place on the surface above focus, focus के ऊपर जो ये अर्थ सरफेस पे जहाँ पर ये स्ट्राइक करेगा सबसे पहले अर्थ सरफेस पे, तो उस एरिया को हम लोग एपिसेंटर बोलते हैं। फोकस क्या हुआ? तो वैसा जगह जहाँ पर सबसे पहले अर्थक्वेक अकर हुआ, और अकर होने के बाद तो अकर कहाँ हो रहा है? तो वो अंदर हो रहा है, यानी कि क्रस्ट के नीचे से अकर हो रहा है। तो जब वो क्रस्ट पे स्ट्राइक करेगा सबसे फर्स्ट टाइम, तो जहाँ जिस प्लेस पर स्ट्राइक करेगा वो प्लेस को हम लोग एपिसेंटर बोलते हैं। अर्थक्वेक आने के टाइम पे जो फोकस होता है और जो एपिसेंटर होता है उसको यहाँ पर रिप्रेजेंट करने का कोशिश किया गया है। फोकस वो पॉइंट होता है जहाँ से अर्थक्वेक ओरिजिनेट हो रहा है, यानी कि यहाँ से जो रेड वाला पॉइंट दिख रहा है, ये वाला पॉइंट, यहाँ पर ये फोकस है। और जब फोकस यानी अर्थक्वेक जिस पॉइंट से ओरिजिनेट हुआ उसके बाद जब ये अर्थ सरफेस पे फर्स्ट बार स्ट्राइक करता है, यानी सरफेस पे आने के बाद, तो वो पॉइंट जहाँ स्ट्राइक करता है उस पॉइंट को हम लोग एपिसेंटर बोलते हैं। यहाँ पर जहाँ से अर्थक्वेक ओरिजिनेट हो रहा है, यहाँ पर ये वाला पॉइंट, तो this point is called the focus and where it strike first on the surface of the earth, यानी जहाँ ये पहली बार स्ट्राइक कर रहा है अर्थ के सरफेस पे, इस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं एपिसेंटर। एपिसेंटर से जब वाइब्रेशन होता है वो वेव से पूरे सरफेस पर फैलता है और जो सबसे ज़्यादा डैमेज रहता है वो एपिसेंटर पे आता है, क्योंकि ये सबसे हाईएस्ट पॉइंट रहता है जहाँ पर अर्थक्वेक फर्स्ट टाइम स्ट्राइक कर रहा है। एपिसेंटर पे स्ट्राइक करने के बाद जब ये फैलने लगता है तो इसका डेंसिटी स्लो होने लगता है और सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट डैमेज जो है वो यूजुअली एपिसेंटर पे हम लोगों को देखने को मिलता है।
Although earthquake can not be predicted, यहाँ पर अर्थक्वेक प्रेडिक्शन के बारे में दिया हुआ है। तो हालांकि अर्थक्वेक को हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, मतलब उसका भविष्यवाणी नहीं किया जाता है, लेकिन उसका इम्पैक्ट को हम लोग कुछ हद तक कम कर सकते हैं अगर हम लोग पहले से तैयार रहें तो। कुछ कॉमन प्रिडिक्शन मेथड्स जो है, जो पीपल लोकली अडॉप्ट किए हुए हैं, वो कुछ इस तरह से है, तो इसको देखते हैं पहले।
अब हम लोग यहाँ पर समझते हैं अर्थक्वेक प्रेडिक्शंस के बारे में, यानी कि अर्थक्वेक प्रेडिक्शन का मतलब क्या होता है, भविष्यवाणी। यानी अर्थक्वेक जब आ रहा है तो उसके पहले हम लोग कैसे समझ सकते हैं कि अर्थक्वेक आने वाला है। तो देखो सबसे पहले क्या है, तो स्टडिंग एनिमल बिहेवियर। जो एनिमल रहता है वो लोग को ये सब बारे में ना पहले से पता चल जाता है कि कुछ मतलब जो अर्थ पे वाइब्रेशन जनरेट हो रहा है, तो वो लोग को मतलब वो लोग भगवान का शक्ति या फिर जो भी, वो लोग को पहले से मतलब अंदाज़ा हो जाता है कि अर्थक्वेक आने वाला है। तो वो लोग का जो बिहेवियर है ना वो चेंज हो जाता है। कैसे चेंज हो जाता है, तो जैसे देखेंगे fishes in ponds get agitated, जो फिशेस रहता है पॉन्ड्स में वो बहुत उत्तेजित हो जाता है।
मतलब पॉन्ड में आप लोग कभी देखोगे तो मछली जो है ऊपर मतलब तालाब के सरफेस पे आने लगेगा पूरा, वो लोग आपस में पूरा उछल कूद करने लगेगा, ऐसा करके मतलब सीन हो जाता है, जैसे अभी आप वीडियो में देखोगे।
Get agitated during the time of earthquake. तो जितना भी सब फिशेज रहता है वो सब पॉन्ड में या रिवर में वो सब उत्तेजित हो जाता है। अर्थक्वेक जब आने वाला रहता है तो वो लोग का बिहेवियर कुछ इस तरह से दिखने लगता है हम लोगों को।
नेक्स्ट क्या है, तो snakes come to the surface. जो स्नेक्स रहता है वो सरफेस पे आ जाता है, मतलब जितने सारे भी स्नेक्स रहते हैं वो सरफेस पे आने लगते हैं, तो उससे भी आप लोग पता कर सकते हो कि अर्थक्वेक आने वाला है।
Coming on the surface of the earth, जैसे यहाँ पर सब स्नेक्स है वो सब सरफेस पे आने लगता है अर्थक्वेक के टाइम पे।
ग्राउंड स्टार्ट शेकिंग, मतलब जो ग्राउंड रहता है या फिर जो बोलो जहाँ ज़मीन है वो शेक करने लगता है पूरा, थिंग्स गिरने लगता है। मतलब जैसे मान लो अगर बहुत ज़्यादा ही इंटेंसिटी का अगर अर्थक्वेक आ गया तो ऊपर से सामान गिरने लगेगा, पंखा हिलने लगेगा, या फिर बोलो टेबल चेयर जो है उसमें वाइब्रेशन आने लगेगा। इस तरह से जो होता है वो होने लगता है। या फिर अर्थक्वेक फोरकास्टिंग, तो ये जो अर्थक्वेक के साइंटिस्ट लोग रहते हैं जो अर्थक्वेक के बारे में स्टडी करते हैं, तो वो लोग अपना फोरकास्ट करते हैं कि अर्थक्वेक आने वाला है और फिर वो पीपल को अवेयर करते हैं।
अर्थक्वेक प्रिपेयर्डनेस, यानी कि अर्थक्वेक जो है वो उसके आने से पहले हम लोगों को क्या क्या सेफ स्पॉट है या फिर कहाँ पर हम लोग शेल्टर ले सकते हैं। तो फिर देखेंगे सबसे पहले कि जो अर्थक्वेक आ रहा है तो हम लोग शेल्टर कहाँ कहाँ ले सकते हैं। सबसे पहले सेफ स्पॉट जानते हैं कि जो किचन का काउंटर हो गया, टेबल डेस्क हो गया, या अगेंस्ट एन इनसाइड कॉर्नर और वॉल। जो हमारा रूम है उसका सबसे कोना वाला जो दीवार है, मतलब देखो अगर अर्थक्वेक आया, अगर मान लो घर गिरने का भी संभावना आ गया तो हम लोग साइड में रहेंगे तो बच जाएंगे, क्योंकि बीच वाला जो है वो तो नीचे धंस जाएगा ना, तो साइड में रहेंगे तो हम लोग वहाँ पर बच सकते हैं। या किसी टेबल बेड के नीचे अगर हम लोग शेल्टर ले लेते हैं तो भी हम लोगों को मतलब थोड़ा कम चांसेस है इंजर्ड होने का। Stay away from fireplaces, areas around chimney, windows that scattered, including mirrors and picture frames. देखो हम लोगों को कहाँ कहाँ से दूर रहना है, तो कोई भी फायर प्लेस से दूर रहना है, मतलब जहाँ पर आग का संभावना है वो एरिया से हम लोग को दूर रहना है, या चिमनीज़ के अराउंड नहीं रहना है। हम लोग को वैसा विंडोज़ के भी पास नहीं रहना है जो कांच का हो या फिर जहाँ से लाइटनिंग आ सकता है, ना हम लोगों को मिरर के पास रहना है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो हम लोगों को अर्थक्वेक आने पर ध्यान रखना है। हम लोगों को हमेशा प्रिपेयर रहना है और अपने Family members और जो भी फ्रेंड्स हैं उनके अवेयरनेस मतलब वहाँ पर पहुँचाना है कि मतलब कैसे हम लोग अर्थक्वेक को फेस कर सकते हैं और कोई भी डिजास्टर आए, चाहे अर्थक्वेक हो या फ्लड हो, उसको हम लोग कॉन्फिडेंट रूप से फेस करना है उसको।
तो अभी हम लोग मेजर लैंडफॉर्म्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले समझते हैं लैंडफॉर्म्स होता क्या है। तो लैंडफॉर्म्स उस आकृति को बोलते हैं जो हम लोग को पूरे अर्थ सरफेस पे हम लोगों को देखने को मिलता है। जैसे हम लोगों ने फिजिकल फीचर्स में देखा था, जैसे डिफरेंट लैंडफॉर्म्स देखे थे, माउंटेन हो गया, प्लेट्यू हो गया, प्लेन्स हो गया। तो इस बार हम लोग लैंडफॉर्म देखेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट लैंडस्केप हम लोग को देखने को मिलते हैं हमारे अर्थ सरफेस पे, उसके बारे में। लेकिन यहाँ पर थोड़ा अलग होगा कि यहाँ पर वेदरिंग और इरोजन से जो भी लैंडफॉर्म्स बने हुए हैं उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं सभी लैंडफॉर्म्स के बारे में।
Landscape is being continuously worn away by two processes. मतलब लैंडस्केप जो रहता है हमारा वो दो प्रोसेस की वजह से वो हट जाता है अपनी जगह से, या तो वो वेदरिंग हो सकता है या तो वो इरोजन हो सकता है। ये दो प्रोसेस की वजह से जो हमारा लैंडस्केप है वो एक जगह से दूसरी जगह को शिफ्ट हो जाता है। पहले वेदरिंग को समझते हैं कि वेदरिंग क्या होता है। तो weathering is the process of breaking up of the rocks on the earth surface. मतलब वेदरिंग क्या होता है, तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पर जो रॉक रहता है वो अर्थ सरफेस पर ही ब्रेक हो जाता है। अर्थ सरफेस पे कैसे ब्रेक हो रहा है, तो जैसे कोई रॉक है उस पर अगर रेनफॉल पड़ रहा है या प्रेसिपिटेशन हो रहा है या फिर उस पर बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पड़ रहा है तो उसके वजह से रॉक जो है वो टूट जाता है। तो इसी प्रोसेस को वेदरिंग बोलते हैं। फिर इरोजन, इरोजन क्या होता है, तो erosion is the wearing away of landscape by different agents like wind, water and ice. Land landscape को एक और प्रोसेस इरोड करता है जिसको हम लोग इरोजन बोलते हैं। और इरोजन में कुछ एजेंट काम करता है जैसे विंड हो गया, वाटर हो गया और आइस हो गया। विंड, वाटर और आइस ये तीनों जो भी मटेरियल को इरोड करते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह ले जाकर डिपॉजिट कर देते हैं। और ये जो डिपॉजिट हो रहा है इसी के वजह से बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट लैंडफॉर्म्स देखने को मिलता है अर्थ सरफेस पे, चाहे वो वेदरिंग हुआ या वो इरोजन हुआ। इरोड कर रहा है और फिर डिपॉजिट कर रहा है। तो इस इरोजन और डिपॉजिशन की वजह से डिफरेंट डिफरेंट लैंडफॉर्म देखने को मिल रहा है हम लोग को।
तो चलिए अब डिफरेंट लैंडफॉर्म्स जितने भी हैं तो उसको एक एक करके स्टार्ट करते हैं लैंडफॉर्म्स को। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं वर्क ऑफ द रिवर के बारे में, यानी रिवर से जितने भी लैंडफॉर्म्स बने हुए हैं, चाहे वो इरोजन करके हो चाहे वो डिपोजिशन करके हो, तो उसको हम लोग पहले देखते हैं।
Water too erodes the landscape. तो जो वाटर जो है वो फ्लो कर रहा है उससे भी लैंड का इरोजन होता है। जैसे जब कोई रिवर फ्लो कर रहा है तो वो अपने साथ जितना भी छोटा छोटा सेडिमेंट्स रहता है या फिर रॉक पार्टिकल्स रहता है उसको तोड़ के अपने साथ ले आता है, तो उससे भी जो है वो लैंड का इरोजन देखने को मिलता है हम लोग को। तो सबसे पहले जो वाटरफॉल है उसका क्रिएशन होता है रिवर से। जैसे रिवर कहीं से फ्लो करके आता है तो फिर एक रॉक है जहाँ पर कुछ सॉफ्ट रॉक का पार्टिकल है, ये सॉफ्ट रॉक, और उसके बाद साइड साइड में जो है वो हार्ड रॉक देखने को मिलता है। तो जो हार्ड रॉक है उसको रिवर नहीं तोड़ पाता है और जो सॉफ्ट रॉक है उसको आसानी से तोड़ देता है, तो इसलिए वो यहाँ से फ्लो करके नीचे रिवर आ रहा है। तो एक वाटरफॉल का क्रिएशन देखने को मिलता है हम लोगों को। When the river tumbles at a steep angle over very hard rock और down a steep valley it forms a waterfall. मतलब जो रिवर है कोई भी स्टीप एंगल यानी कोई भी खड़ा ढाल से अगर गिर रहा है तो फिर वो हार्ड रॉक को कट नहीं कर पाता है और सॉफ्ट रॉक को कट करके वो नीचे उतर जाता है और वाटरफॉल का क्रिएशन हम लोगों को देखने को मिलता है। जब रिवर यहाँ से फ्लो करके वाटरफॉल बन गया, अब वो प्लेन्स पे इंटर करेगा। तो प्लेन पे इंटर करने के बाद वो बहुत ट्विस्ट और टर्न लेने लगता है कुछ इस तरह से। तो जब रिवर ट्विस्ट और टर्न लेने लगता है तो इस फॉर्मेशन को हम लोग मिएंडर बोलते हैं। मिएंडर फॉर्म होने के बाद जो ये अपना जितना भी डिपॉजिटेड मटेरियल है यानी जितना भी सेडिमेंट्स जो लेके आया है वो डिपॉजिट करने लगता है साइड साइड में। इस डिपॉजिशन के वजह से जो मिएंडर का लूप रहता है वो धीरे धीरे कटने लगता है और एक ऑक्सबो लेक क्रिएट हो जाता है, जो इस तरह से हम लोगों को एक क्रिसेट्स लाइक शेप मिलेगा देखने को, रिवर के द्वारा बनाया गया। इसको हम लोग ऑक्सबो लेक बोलते हैं।
तो जैसा हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं, ये एक है जो रिवर है वो फॉर्म कर रहा है मिएंडर। तो जैसा हम लोग को दिख रहा है कि ऐसा शेप का जो ये जा रहा है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिएंडर बोलते हैं। तो फिर ये मिएंडर जो जा रहा है यहाँ पर, तो देखो जो रिवर वाटर फ्लो कर रहा है, ये फ्लो करते करते देखो यहाँ से जो ये कोर्स है ये अपना चेंज कर ले रहा है और धीरे से ये वाला जो पार्ट है ये सेपरेट हो जा रहा है। यही सेपरेशन जो है इस तरह से जो है वो ऑक्सबो लेक का फॉर्मेशन होता है। हम लोग यहाँ पर देखेंगे। एक काम करो आप लोग पहले आराम से वीडियो देख लो, फिर उसके बाद एक बार और समझा दूँगी मैं। पहले देखो आप लोग कैसे ये फॉर्मेशन हो रहा है। देख लिया तो समझ में आ गया कैसे फॉर्म हुआ। तो देखो यहाँ पर जो ये रिवर फास्ट फ्लो हो रहा है ना, पहले ये देखो ऐसे ऐसे जा रहा था, अब क्या हुआ तो ये अपना कोर्स जो है ये चेंज करके कैसा शेप ले लिया, तो ऑक्सबो लेक का ले लिया। ये जो फॉर्मेशन हो गया यहाँ पर, ये कट गया ना यहाँ से, तो इसी को हम लोग ऑक्सबो लेक का फॉर्मेशन बोल रहे हैं।
फिर उसके बाद जो है फ्लड प्लेन का निर्माण भी हम लोग देखेंगे रिवर्स के द्वारा बनाया गया है। When river overflows its bank its bank it deposit the sediments along its bank. मतलब जब रिवर फ्लो कर रहा है तो वो धीरे धीरे अपना जो सेडिमेंट्स है, जब रिवर ओवरफ्लो करने लगता है तो वो आसपास का जितना भी एरिया रहता है उसको क्रॉस कर लेता है, मतलब बाउंड्री नेबरिंग जो एरिया रहता है वहाँ तक भी इसका पानी चला जाता है। तो जब पानी चला जाता है इस एरिया में तो यहाँ पर सेडिमेंट्स को वो डिपॉजिट कर देता है और फिर वापस अपने रूट में लौट जाता है। तो फिर जो ये डिपॉजिटेड एरिया हुआ ये, इसी को हम लोग फ्लड प्लेन्स बोलते हैं। जब यहाँ पर जितना भी सेडिमेंट्स है वो जमा हो जाता है तो, और ये बहुत फर्टाइल रहता है।
The raised bank are called levees. जो फ्लड हम लोग देखें अभी फ्लड प्लेन, उसका जो रेज बैंक रहता है यानी उठा हुआ उसका जो किनारा रहता है उसको हम लोग लेवीज के नाम से जानते हैं। As the sea approaches, as the river approaches the sea, its speed is reduce. जब रिवर धीरे धीरे जब वो कहाँ जाने लगती है तो सी के तरफ जाने लगती है, तो उसका जो स्पीड है वो कम होने लगता है और वो न्यूमरस ऑफ ट्रिब्यूटरीज में, डिस्ट्रीब्यूटरीज में टूटने लगती है। तो देखो ट्रिब्यूटरी क्या होता है, जब एक रिवर फ्लो करे और इसमें बहुत सारा रिवर आकर मिल जाता है तो इसको ट्रिब्यूटरी बोलते हैं। और डिस्ट्रीब्यूटरी क्या होगा, तो जब एक रिवर फ्लो करे मेन रिवर और उसके आगे जाके ये बहुत सारा डिस्ट्रीब्यूटरीज यानी अलग अलग पार्ट्स में टूट जाता है तो इसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूटरीज बोलते हैं। तो जब रिवर का कोर्स मतलब यानी जो उसका स्पीड है वो कम हो जाता है तो हम लोग को कुछ इस तरह का फॉर्मेशन देखने को मिलता है, यानी डिस्ट्रीब्यूटरी फॉर्म होने लगता है। तो रिवर का जब स्पीड कम हो गया और वो अपने सेडिमेंट्स को अपने साथ नहीं ले जा सकता है तो उसको वो डिपॉजिट करने लगता है इस एरिया में, और ये जो एरिया रहता है इसको हम लोग
डेल्टा बोलते हैं। तो अभी हम लोग वर्क ऑफ सी वेव को देखने वाले हैं कि जो सी वेव से जितने भी इरोजनल या डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स है उसको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Erosion and deposition of the sea wave give rise to coastal landform. जो इरोजन और डिपोजिशन होता है सी वेव के द्वारा जो किया जाता है उससे कोस्टल लैंडफॉर्म का निर्माण होता है। कोस्टल लैंडफॉर्म का मतलब होता है कि जो लैंडफॉर्म हम लोग कोस्ट पे देखते हैं यानी तट पे जो हम लोग लैंडफॉर्म देख रहे हैं उसको हम लोग कोस्टल लैंडफॉर्म बोलते हैं। Sea wave continuously strike at the rock, crack develop over time, they become larger and wider. These hollow like caves are formed on the rocks are called sea wave. जब सी वेव जो है वो रॉक पे स्ट्राइक करता है तो धीरे धीरे उसमें क्रैक डेवलप होने लगता है और टाइम होते के साथ साथ इस जो क्रैक डेवलप हुआ था वो बड़ा हो जाता है और वो बड़ा होने के बाद बड़ा और वाइडर हो जाता है और एक केव का फॉर्मेशन ले लेता है और इस केव को जो कि सी में बना हुआ है इसको हम लोग सी केव बोल बोलते हैं। फिर नेक्स्ट है सी आर्च। सी आर्च किसको हम लोग बोलते हैं? अभी जैसे सी केव को देखा तो सी केव जैसे है तो जब ये वाला ही जो केव का पोर्शन है ये और भी बड़ा होते जाता है इसका कैविटी और सिर्फ रूफ बचता है तो उस रूफ को बच जो बचा है इसको हम लोग सी आर्च बोलते हैं। फिर उसके बाद स्टेक आता है तो स्टेक क्या होता है, जब ये रूफ भी हट जाता है और सिर्फ एक सिंगल रेक्टेंगल स्क्वायर पीस जैसा बच जाता है तो उसको हम लोग स्टैक बोलते हैं। जब।
वर्क ऑफ आइस, तो वर्क ऑफ आइस में सबसे पहले हम लोग समझते हैं glaciers to erode the landscape. तो ग्लेशियर होता क्या है? तो glacier are the rivers of ice, मतलब ग्लेशियर जो है वो आइस का एक रिवर है, मतलब बर्फ़ की एक नदी है जो कि लैंडस्केप को इरोड करता है। चाहे वो लैंडस्केप का सॉइल को जितना है उसको वहाँ से हटा दे या जितना भी स्टोन्स रहता है वहाँ का जो सॉलिड रॉक रहता है उसको वहाँ से शिफ्ट कर दे। तो ग्लेशियर की वजह से भी जो लैंडस्केप है वो इरोड होता है। जैसे हिली एरियाज़ में हम लोग देखते हैं कि जो ग्लेशियर्स रहता है वो वहाँ पर बहुत बड़ा बड़ा गड्ढा को क्रिएट कर देता है, डीप हॉलोज को कार्व आउट कर देता है। तो जब आइस मेल्ट होता है तो वहाँ पर वाटर भरने लगता है और वो एक लेक में तब्दील हो जाता है। As the ice melt they get filled up with water and become beautiful lakes in mountains. जो गड्ढा है इस गड्ढे में जब आइस मेल्ट होकर गिर जाता है तो यही फिर लेक का रूप ले लेता है। फिर नेक्स्ट हम लोग ग्लेशियर मोरेन्स को देखते हैं। ग्लेशियर मोरेन्स क्या होता है? तो the material carried by the glacier such as rock big and small, sand and silt get deposited. These deposits are called glacier moraines. Glacier moraines क्या होता है कि जो भी ग्लेशियर अपने साथ मटेरियल को इरोड करके लेके आता है, चाहे वो बड़ा या छोटा कोई भी रॉक हो, सैंड या सिल्ट के पार्टिकल्स हो, वो जब वो लेके आता है और एक जगह पर डिपॉजिट कर देता है तो उसको हम लोग ग्लेशियर मोरेन्स बोलते हैं। जो डेजर्ट रहता है वहाँ पर जो इरोज़न और डिपॉजिशन का काम करता है वो विंड करता है। तो वहाँ पर हम लोग तीन तरह का लैंडफॉर्म्स का डेवलपमेंट देखते हैं, मशरूम रॉक्स, सैंड ड्यून और लोएसिस का। तो मशरूम रॉक क्या होता है? तो जो मशरूम शेप का रॉक रहता है, जिस तरह से जो मशरूम शेप बन जाता है, तो ऐसा क्यों होता है कि जो विंड रहता है वो अपने साथ जितना भी सेडिमेंट्स रहता है वो लेक के नीचे नीचे फ्लो करता है। मतलब जब सेडिमेंट्स उठा लेता है, जो भी धूल कण रहता है, तो उसके बाद ज़्यादा ऊपर नहीं उठ पाता है, तो वो नीचे नीचे से फ्लो करने लगता है। तो नीचे नीचे से फ्लो करने के बाद जो नीचे का सेक्शन रहता है यानी लोअर सेक्शन, उसको वो इरोड कर देता है और ऊपर में कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। तो इसलिए नीचे वाला जो एरिया रहता है वो इरोड हो जाने के बाद नैरो हो जाता है और ऊपर का एरिया वाइड ही रहता है। तो ऐसा फॉर्मेशन को हम लोग मशरूम रॉक बोलते हैं।
फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं सैंड ड्यून्स। तो सैंड ड्यून्स क्या होता है? When the wind blows it lifts and transports sand from one place to another. When it stop blowing and the fall sand fall and get deposited in low hill like structure are called sand dunes. जब हवा चलता है तो वो अपने साथ जितना भी जो सेडिमेंट्स है उसको उठा के चलता है एक साथ, और वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर शिफ्ट करते रहता है। तो जब हवा चलना बंद हो जाता है और रुक जाता है तो जितना सेडिमेंट्स रहता है उसी जगह पर गिरा देता है, तो वो एक स्मॉल हिल लाइक फॉर्मेशन कर देता है और इसी स्मॉल हिल लाइक फॉर्मेशन को हम लोग सैंड ड्यून्स बोलते हैं। फिर आता है लोएसिस। तो लोएसिस क्या होता है? तो जब when the grains of sand are very fine and light, the wind can carry it over very long distance. Such when such sand deposits in large area, it is called loesses. जब विंड ब्लो करता है और अपने साथ जो भी बहुत ही फाइन और लाइट पार्टिकल्स सैंड का लेके ब्लो करता है तो वो उसको बहुत दूर तक लेके जा सकता है क्योंकि वो बहुत हल्का रहता है। और जब दूर पे ले जाके कहीं डिपॉजिट कर देता है तो वो एक बहुत लार्ज एरिया में फैल जाता है और इसी डिपॉजिशन को हम लोग लोएसिस बोलते हैं। और लोएसिस जो है इसका सबसे ज़्यादा डिपॉजिट हम लोगों को चाइना में देखने को मिलता है।